Hello everyone, welcome to study IAS। और आज डेट है ट्वेंटियथ दिसंबर। आज के दिन हम लोग इंडियन एक्सप्रेस का जो आर्टिकल डिस्कस करेंगे वो दो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं। पहला आर्टिकल है जहाँ पे ये बात हो रही है कि अभी आप लोग को पता होगा कि जो मेसी हैं ये जीत गए वर्ल्ड कप, ओके, इनकी टीम जीत गई पूरी तरीके से। लेकिन सवाल ये उठता है कि जो ट्रॉफी आप कह सकते हैं इनकी ये है, क्या ये घर लेके जा सकते हैं या नहीं लेके जा सकते? एक आंसर मैं आपको भी दे देता हूँ कि नहीं लेके जा सकते घर। जो ट्रॉफी अभी आप इनके हाथों में देख रहे हैं ना, वो घर नहीं जाती है, ओके, ये रखी जाती है म्यूजियम के अंदर। और ये एक ही ट्रॉफी है ऐसी जो हर साल बाहर निकल जाती है, कब? जब वर्ल्ड कप होता है, और फिर दोबारा से रख दी जाती है। तो ऐसा क्यों किया जाता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और दूसरों दोस्तों दूसरा जो आर्टिकल है हमारा वो ये है जहाँ पे हम लोग ऑर्गन डोनेशन के बारे में बात करते हैं, जहाँ हम देखने वाले हैं कि भारत के अंदर आप कह सकते हैं ऑर्गन डोनेशन कितना बढ़ चुका है, कितने यहाँ पे लिविंग लोग यहाँ पे डोनेट करते हैं, मरे हुए लोग यहाँ पे कितना डोनेट कर रहे हैं, ओके, ये सब हम लोग देखने वाले हैं। इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, काफ़ी कुछ आपको पता लगेगा इस वीडियो में, और एट द एंड आप लोग मुझसे अपने डाउट भी पूछ सकते हैं। 22 दिसंबर से दोस्तों आप लोग के आर्मी बैच जो है वो चालू हो जाएंगे। साथ ही दोस्तों 23 दिसंबर तक जो ऑफर है वो वैलिड है, जहां पे आप लोग अवेल कर सकते हैं अच्छे खासे डिस्काउंट पे आप कर सकते हैं अपने कोर्सेज वगैरह को। 0% की ईएमआई का फ़ायदा उठाइए, टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, और साथ ही आपके पास है कि आप लोग नोट्स वगैरह भी ले सकते हैं बहुत नॉमिनल प्राइसेस पे, जो कि अभी अवेलेबल है। और फ्री इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी आप लोगों के लिए यहाँ पे है, आप लोग इसका फ़ायदा भी ज़रूर उठाइएगा। अब देखिए पहला आर्टिकल आता है जहाँ पे बताया जा रहा है कि जो मेसी साहब हैं ये ट्रॉफी घर लेके नहीं जा सकते। क्यों नहीं लेके जा सकते भाई, क्या समस्या आ रही है इन्हें? तो देखिए लियोन मेसी फाइनली आप कह सकते हैं जीत गए, ओके। और साथ ही दोस्तों एक और बात ये भी है कि 16 साल से ज़्यादा तक ये खेल रहे हैं इस टाइम पे, और वन ऑफ द ग्रेटेस्ट यहाँ पे प्राइज जो है वो हमें देखने को मिलता है, ओके। ये पूरा आप कह सकते हैं जो गेम है ये पूरा एक फ्लैगशिप टूर्नामेंट होता है जिसके अंदर काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी आते हैं और बहुत अच्छे तरीके से कम्पीट करते हैं। लेकिन मेसी इसको घर लेके नहीं जा सकते, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, क्यों नहीं लेके जा सकते? देखिए आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो जूलिस रेमंड ट्रॉफी है, इसका ओरिजिनली जो वर्ल्ड कप में ट्रॉफी रहती है इसको हम लोग कहते हैं जूलिस रेमंड ट्रॉफी। ये आप कह सकते हैं ऑनर है of the former FIFA president, okay, उनके तहत पे यहाँ पे ये बनाया गया था, जिनका आप कह सकते हैं कॉन्सेप्चुलाइजेशन था ग्लोबल फुटबॉल टूर्नामेंट को लेके, जिन्होंने आप कह सकते हैं इस बात को रखा था। फ्रॉम 1930 दोस्तों जब पहला वर्ल्ड कप टूर्नामेंट खेला जाता है, ओके, से लेके 1970 तक जो ट्रॉफी वगैरह है ये गोल्ड प्लेटेड आप कह सकते हैं स्टीलिंग सिल्वर से बनती थी, जिसका वजन होता था लगभग 3.8 केजी, और ये चैंपियंस को दी जाती थी जो जीता था वो फिर अपने घर ले जाते थे। लेकिन फीफा जब आप कह सकते हैं चालू हुआ उस टाइम पे अलाउ किया कंट्रीज़ को, जो जो भी जीती है country world cup, okay, 3 times वो अपनी ट्रॉफी को रख सकती है।
जैसे ही ब्राज़ील आप कह सकते हैं अपना थर्ड टाइटल जीती है 1970 में, वो आप कह सकते हैं इस ट्रॉफी को घर ले गए। ओके, लगातार जो तीन बार, मतलब तीसरी बार जो, मतलब तीन बार आपको जीतना होता है बेसिकली, तब आप लोग ट्रॉफी घर ले जा सकते हैं। अब 1983 में जो ट्रॉफी है वो आप कह सकते हैं चोरी हो गई। कहाँ से चोरी हुई? ये चोरी हुई ब्राजीलियन फुटबॉल के कन्फेडरेशन से, उनका जो हेडक्वार्टर है वहां से, रियो डी जेनेरियो में। ओके, एक और बात दोस्तों, एक और बार यहाँ पे चोरी हुई थी, तो दो बार यहाँ पे चोरी हुई। पहली बार तो आप कह सकते हैं मिली ही नहीं कभी, कभी आज तक नहीं मिली, वो कहाँ गई कैसे गई। ओके, हाँ, लेकिन जो बेस था आप कह सकते हैं, ये जो आप कह सकते हैं ये वाला जो हिस्सा था ये मिल गया था, ये ऊपर वाली ट्रॉफी तो नहीं मिली, कोई ले ही गया। दूसरी बार भी दोस्तों चोरी होती है 1966 के अंदर दोस्तों, आप कह सकते हैं वर्ल्ड टूर्नामेंट चल रहा था जहां पे होस्ट किया था इंग्लैंड ने। ओके, वहां से पब्लिक एग्जीबिशन से डिसअपियर हो गई। ओके, ये बात थी, लेकिन हाँ वो बाद में मिल गई थी, ये वाली तो मिल गई थी, ये वाली तो आज तक नहीं मिली, तो तगड़ी चोरी करी किसी ने। फीफा वर्ल्ड कप की ट्रॉफी के बारे में बताऊं मैं आपको, तो 1974 से जो चैंपियंस हैं वो प्रेजेंट करते हैं फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी को, पर उसे रिप्लेस कर दिया जाता है by the Jules Rimet trophy. Okay, जहां आप कह सकते हैं वो लोग वो घर लेके जाते हैं। जो लोग ये घर लेके जाते हैं वो आपको बता दूं मैं, वो आर्टिस्ट जिन्होंने बनाई है उसका नाम है सिल्वियो गेजिंगा। ओके, जिसका वजन है लगभग 6.175 केजी का, और ट्रॉफी के पास दोस्तों कंटेन है लगभग 5 किलो का गोल्ड। ये वाली नहीं दी जाती है, ये तो ये लोग म्यूजियम में ले जाते हैं। जो दी जाती है वो ब्रॉन्ज की बनी रहती है, गोल्ड प्लेटेड रहती है थोड़ी सी ट्रॉफी। ओके, और ये आप कह सकते हैं अलाउ रहती है कि वो लोग लेके जाएंगे, लेकिन वो लेके जाते हैं, गोल्ड वाली लेके जाते हैं वो। ओके, क्योंकि कुछ यहाँ पे सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं उनकी तहत, इसलिए गोल्ड दी नहीं जाती है। फीफा वर्ल्ड कप की जो म्यूजियम है जुरिच के अंदर, वहाँ पे आप कह सकते हैं इन सभी ट्रॉफीज को रखा गया है। ओके, और आपको एक और बात बता दूं मैं कि जब भी कोई टूर्नामेंट खत्म होता है, विनिंग जो कंट्री होती है उसका नाम इसकी प्लेट पे लिखा जाता है, जो बेस है आप कह सकते हैं यहीं पे। तो जैसे इस टाइम पे जीती थी हमारी फ्रांस, तो ये जीत गई, इस तरीके से आपको पता लगता है। ओके, अब डोनेशन के ट्रेंड को देखते हैं कि भाई साहब ये क्या है। देखिए कोविड नाइन्टीन आया तो उस टाइम पे तो डोनेशन वगैरह सब बंद सा ही हो गया, आप लोगों ने देखा होगा, बहुत ही कम हो गया। 2020 में अगर हम यहाँ डेटा देखते हैं तो ये देखिए कितना ही कम हो गया। 2020 में तो मृतक लोगों का 1060 है और लिविंग लोगों का लगभग 6460 है। ओके, तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ही कम हो गया था 2020 के अंदर। लेकिन दोबारा से 2021 में अच्छी आई और बात, और हमें ज़्यादा ही देखने को मिला और एक अच्छा रिकवरी जो रेट है वो भी हमें देखने को मिला। और नंबर्स क्या कहते हैं, नंबर की बात चलते हैं, नंबर पे देखते हैं नंबर बोल क्या रहे हैं। देखिए लगभग यहाँ पे जो टोटल है 12,387 ऑर्गन्स हैं, जिसके अंदर आपके kidney, liver, heart, lung, pancreas ये सब आते हैं, जिसको हार्वेस्ट किया गया 2021 के अंदर, जिनमें से मात्र 1743 जो हैं, जो कि लगभग 14% ही हैं, वो आया कहाँ से, डिसीज डोनर से। डिसीज डोनर कौन से, जो मृतक हैं, मतलब कि जो मर चुके हैं, उनसे निकाला गया। और मैं बता दूं कि 2021 में ही आप कह सकते हैं हाईएस्ट था लास्ट 5 ईयर में, जहां पे आप कह सकते हैं सबसे ज़्यादा जो है डेटा, मतलब सबसे ज़्यादा जो है डोनर्स वो आए थे।
ये जो नंबर है दोस्तों आप कह सकते हैं वो कहीं ना कहीं इंक्रीज हुआ है लिविंग डोनेशन से लेके, क्योंकि वहाँ पे जो किडनी लीवर वगैरह है ये फैमिली वगैरह ही डोनेट कर देती है, और कई बार फैमिली ही डोनेट करती है आपस में ही। आपने देखा होगा कहीं बाप बेटी हो गए, बेटा बाप हो गए, इन लोगों ने यहाँ पे डोनेट किए हैं, माँ बेटा, ये सब करते रहता है डोनेट, तो आपस में होता है, इसलिए इनका ज़्यादा रहता है किनका किनका, किडनी का और लीवर का। टोटल यहाँ पे लगभग 10,644 ऑर्गन हार्वेस्ट किए गए थे फ्रॉम लिविंग डोनर्स, जो कि आप कह सकते हैं ज़्यादा थे 2019 से। ओके, 2019 में कितने हुए थे? लगभग 10,608 थे और इस बार ज़्यादा हुए थे। यहाँ मैं बता दूं आप लोग को मात्र 14.07% जो है टोटल ऑर्गन के वो हार्वेस्ट किए गए 2021 के अंदर। कहाँ से किन से लिए गए थे? वो लिए गए थे आपके डिसीज डोनर से। ओके, साथ ही दोस्तों अगर हम यहाँ पे डेटा की तरफ चलते हैं तो आप लोग को कुछ चीज़ें पता लगेंगी जहाँ से मैं आपको बता सकता हूँ। थोड़ा सा रबड़ ले लेता हूँ, हम्म, दोबारा पेन ले लेते हैं। हम्म, तो अगर आप देखेंगे 2017 में ये है लगभग 2150 और 2021 में देखेंगे तो 1740 हो जाता है, 2020 में देखेंगे तो 1060 है। तो ये क्या है, ये डिफरेंस क्यों आ रहा है? पहले तो डिफरेंस आया कोविड नाइन्टीन की वजह से, और दोबारा ये इंक्रीमेंट इस बार बहुत तगड़ा में देखने को मिला। ये बहुत बड़ी बात थी कि इंक्रीमेंट होना जरूरी है, क्योंकि देखिए साइंस टेक्नोलॉजी तो बड़ी आगे, उन्होंने डोनेशन जैसी चीज़ लेके आई, ट्रांसप्लांट जैसी चीज़ें लेके आई, जो कि बहुत बड़ा था, अपने आप में इन्वेंशन था। लेकिन ट्रांसप्लांट किसे किया जाएगा? अगर आप ऐसा कहेंगे कि हर कोई व्यक्ति कर सकता है तो ऐसा नहीं, ज़रूरी नहीं है। कई सारी चीज़ें होती हैं, कई सारी टेस्टिंग होती है जो व्यक्ति डोनेट करने वाला है। ओके, फिर देखा जाता है कि सब कुछ सेम है कि नहीं है, क्योंकि वो ऑर्गन फिर आपकी बॉडी में काम करेगा, अगर कुछ भी इधर उधर होगा तो गो गॉन हो जाएगा, तो ये प्रॉब्लम आ जाएगी। ओके, यहाँ पे मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि कुछ स्टेट है भारत के अंदर, ओके, जहाँ पे सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो डोनेशन हुई हैं, जैसे कि तेलंगाना, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात, ये उनमें से हैं जहाँ पे कर्नाटका भी है जो बहुत तगड़ा डोनेशन करती हैं, और तेलंगाना तो नंबर वन पे है एकदम। डॉक्टर कृष्ण कुमार डायरेक्टर हैं जो कि national organ and tissue transplant organisation के, उन्होंने कहा कि जो डिसीज डोनेशन है वो आप कह सकते हैं बहुत स्लो हो गया है प्री पेंडेमिक लेवल पे, पर उनका यही एम है कि ये दोबारा आप कह सकते हैं 80% ट्रांसप्लांट हैं वो कर रहे हैं अभी लिविंग डोनर से, जो कि अच्छी बात है कि मतलब आपका, जो मृतक हैं उनसे होना चाहिए वैसे तो, लेकिन अगर वहां से भी आ रही तो जान तो बची रही है किसी ना किसी की, मेरा तो ये मानना है। ओके, अब इंक्रीज क्यों हो रहा है और क्यों जरूरत क्यों है हमें कि हम लोग मृतक लोगों के ही इंक्रीज की बात करें? जैसे मैंने अभी कहा आपसे, मेरा मानना है कि जो लिविंग है, लेकिन ये जरूरी नहीं है, सही भी नहीं है। ओके, यहाँ जरूरी यह है कि जो मृतक हैं उनसे लिया जाए। पहले रीजन दोस्तों ये है कि जो ऑर्गन है उनकी नीड, और दूसरी बात है जो नंबर ऑफ ट्रांसप्लांट है हमारी कंट्री में उसके बारे में। इंडिया यहाँ पे third highest number of transplant आता है दुनिया भर में, हमारे यहाँ हम तीसरे नंबर पे आते हैं ट्रांसप्लांट करने में। और हमारे यहाँ एस्टिमेट है कि हम लोग आप कह सकते हैं लगभग 1.5 से लेकर 2 लाख पर परसेंट लगता है जिसको किडनी ट्रांसप्लांट करवानी होती है। ओके, और अराउंड दोस्तों यहाँ पे 8000 लगते हैं। 80,000 जो लोग हैं उन्हें रिक्वायर है कि वो लिवर ट्रांसप्लांट करें, लेकिन अभी हमारे पास कितने हैं? हमारे पास यहाँ पे मात्र के 1800 हैं, तो आप ये देख सकते हैं। ओके, एंड लगभग यहाँ पे दस हज़ार जो है वो हार्ट ट्रांसप्लांट की जरूरत है, लेकिन भारत में मात्र दो सौ हार्ट है। तो डिमांड बहुत ज़्यादा हाई है और बहुत तगड़ी भी है, इसलिए महंगे बिकते हैं। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो दस हज़ार पे मात्र दो सौ, अंदाजा नहीं लगा सकते आप कितना कम हो गया ये, है कि नहीं। तो ये बातें हैं, दो परसेंट मान, दो परसेंट भी बहुत बोल दिया तो दो परसेंट आप मान लीजिए, ठीक है। नियरली यहाँ पे आप कह सकते हैं वन पॉइंट फाइव लाख जो है वो डाई हो जाते हैं रोड एक्सीडेंट में हर साल भारत के अंदर, ओके। और वो आप कह सकते हैं माना जाता है कि वो आइडियल डोनर है। ऑल दोस्तों जो डोनेशन है वो पॉसिबल होता है जब हार्ट जो है वो काम करना बंद हो जाता है उसके बाद, ओके। या फिर आप कह सकते हैं हार्वेस्ट किया जाता है जब ब्रेन जो डेड हो जाता है पर्सन का, उसके बाद ही काम होता है। आप अगर दिमाग चल रहा है उसका तो आप उसके दिमाग चलते हुए में से छाती में से उसका दिल ही निकाल सकते हैं, ये तो खून ही हो जाएगा। भारत के अंदर जो बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं वो कैपेबल हैं कि वो हार्वेस्टिंग कर सकें ऑर्गन्स की, ओके, और एम्प्लॉय करवा सकें अपना जो ट्रांसप्लांट कोऑर्डिनेटर है जो कि फैमिली वगैरह को बताता है कि भाई ये ये समस्या है और इस तरीके से ट्रांसप्लांट होगा, आप बाकी दिक्कत आगे कुछ नहीं होने वाली है, ये समझाता है, क्योंकि एक एक्सपर्ट चाहिए होता है जो फैमिली को कन्विंस कर सकें। ये बहुत बड़ी बात है भाई, आप किसी और की छाती में किसी और का दिल लगा रहे हैं तो ये समझाना बड़ी बात है। ओनली 2.6 ऑर्गन जो है दोस्तों, मैं बता दूं आप लोगों को, वो डिसीज डोनर से ट्रांसप्लांट किया जाता है, ओके, ये बात है। हार्वेस्टिंग जो ओनर्स ऑर्गन्स हैं बेसिकली उन्हें आप कह सकते हैं रखा जाता है, या तो कार्डिक डेथ हो या तो ब्रेन डेथ हो, ओके, और ये दोनों ही आप कह सकते हैं बढ़ रहे हैं। ट्रांसप्लांट जो कोऑर्डिनेटर है at Maharashtra Rotosoto regional and state organ and tissue transplant organisation ने, उन्होंने कहा कि जो ऑर्गन्स हैं वो हार्वेस्ट किए जाते हैं काफ़ी क्विकली आफ्टर कार्डिक डेथ, क्योंकि सर्कुलेशन जो है ब्लड का वो ऑक्सीजन को कैरी करता है, तो ऑर्गन स्टॉप नहीं होता है, मतलब स्टॉप करने के लिए, इसीलिए। इन इंडिया दोस्तों by the time family member को बताया जाता है कि भाई ये है, ये है समस्या, ये है, वो अलग अलग आप कह सकते हैं सिटी के डिफरेंट पार्ट से, या फिर वो सब तैयार रखते हैं पहले से ही। और अगर लेट हो जाए, क्योंकि बताना फिर ये करना वो करना, इसमें बहुत टाइम लग जाता है, बहुत टाइम लगता है, तो समय ही तो सब कुछ है, समय नहीं तो इंसान नहीं। तो भारत के लोग लेकिन दोस्तों काफ़ी अल्ट्रिस्टिक हैं, सेल्फलेस हैं, काफ़ी अच्छा काम करते हैं, लेकिन हमें अवेयरनेस की जरूरत है इसके बारे में लोगों को। अब आप, अब आप सोचिए ना, किसी को पहले से अगर पता हो कि भाई ऐसे ऐसे ट्रांसप्लांट होता है तो उसे बताने की क्या जरूरत है, उसे बस बोल देंगे और ट्रांसप्लांट हो रहा है आपका, तो टाइम बच जाएगा, क्योंकि एक्सप्लेन करना फिर उनसे परमिशन लेना, इसमें बहुत टाइम लग जाता है, ओके। देखिए गुड जो ट्रांसपोर्ट नेटवर्क सिटीज़ के बीच में, स्टेट्स के बीच में है, इनसे कहीं ना कहीं बूस्ट हुआ है ऑर्गन डोनेशन का, क्योंकि पॉसिबल नहीं है ना कि एक जगह पे सब कुछ हो, किसी जगह पे कोई और चीज़ है। तो आप लोगों ने क्या सुना होगा, वहाँ पे आप कह सकते हैं जो एम्बुलेंस वाला था उसने बेंगलुरु से बेंगलुरु आप कह सकते हैं चार घंटे में पहुँचा दिया, मतलब बिल्कुल हवाई जहाज की तरह चला था वो। तो ग्रीन लेन बना दी थी वहाँ पे, अगर आपको याद हो तो, है ना, वो ग्रीन लेन थी ऐसी थी कि वहाँ पे कहीं पूरी सड़क खाली होती है, तो बच्चे की जान बचा ली थी, है कि नहीं। तो ये चीज़ें रही हैं और ये अक्सर हमें न्यूज़ जो है वो देखने को मिलती भी है। जो अवेलेबिलिटी है ऑर्गन की वो हॉस्पिटल में रिपोर्ट की जाती है, पता रहता है भाई किस हॉस्पिटल में क्या क्या चीज़ें अवेलेबल है नहीं है, और फिर मैच अगर फाइंड नहीं हुआ है तो दूसरे में रेफर किया जाता है उसको, फिर ऐसे करके चीज़ें बहुत टाइम लगता है इसमें। मतलब अब कौन व्यक्ति डोनर बन सकता है, कैसे आप लोग डोनर बन सकते हैं? देखिए, अगर आपको डोनर बनना है तो आपको पहले रजिस्टर करना पड़ेगा, ओके, प्लेज लेनी पड़ेगी नोटो पे वेबसाइट पे, जहां पे आपको आपके सामने पूरा एक फॉर्म है, seven form seven of the transplantation of human organ act, उसके तहत आपको फॉर्म फिल करना है। फिर आपको यहाँ पे अपने फैमिली मेम्बर इन सबसे परमिशन, ये जो जितना आपके जितने डोनर कार्ड बनेगा आपका वो फैमिली कंसर्न के साथ होता है, ओके, कि आपकी डेथ के बाद जो आपकी फैमिली वो रिफ्यूज़ ना कर दे, भाई नहीं नहीं हम नहीं देंगे, हम नहीं देंगे, भाई तुम्हारे लड़के ने तो पहले बोल रखा है तो तुम्हें तो देना, देना पड़ेगा, ओके, आगे आगे प्रॉब्लम ना हो इसलिए पहले से ही कंसर्न वगैरह सब ले लिया जाता है, ओके। तो I hope कि दोस्तों अब आपको समझ में आएगा बेसिकली कि भारत के अंदर क्या है ऑर्गन डोनेशन का काम और कैसे कैसे ये हो रहा है। अगर अभी कोई आपका डाउट है या फिर आपके पास कोई भी सजेशन है इसको लेके तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.